हेलो एवरिवन आज हम परेंगे फुलास्थेंट इकनॉमिक्स का चेप्टर नमर त्री जिसका नाम है मॉनि एंड ग्रेडिट तो हम इस चेप्टर को बहुत यचे वीज्वल्स और इनिमेशन की मदद से समझेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब से पहले हम जान लेते हैं बार्टर सिस्टम क्या होता है अब हम जान लेते हैं डबल कोइंसिडेंस अफवांट क्या होता है इन डबल कोइंसिडेंस अफवांट बोथ पार्टीज एगरी टू सेल एंड बाई इच अधर कमिडिटी यानि इसमें दोनों पार्टीज एक दूसरे का प्रोड़क्ट बेचने और खरीदने के लिए एगरी होते हैं तो इसी को डबल कोइंसिडेंस अफवांट बोला जाता है हमारा नेक्स टॉपिक है मोडर्न फ़र्म अफ मनी मनी एक ऐसी चीज है जो लेन दिन में मीडियाम आफ इक्सचेंज के रूप में काम करती है अब हम जान लेते हैं कॉरेंसी के बारे में जनरली मनी कोइंस और पेपर नोट्स के रूप में देखने को मिलता है पर पहले ऐसा नहीं था पहले लोग पेपर नोट्स की जगा गोल्ड और सिल्वर कोइंस का इस्तमाल गिया करते थे अब एक सवाल आता है तो ऐसा इसलिए क्योंकि कॉरेंसी कांट्री की गौर्मेंट द्वार अधिराईज होता है इंडिया में डिजर्व बैंक आफ इंडिया यानि आरबी आई कॉरेंसी नोट्स चारी करता है हमारा अगला टोपिक है डिपोजिट स्वित बैंक बैंक दूसरा फॉर्म है जिसमें लोग पैसा रखते हैं क्योंकि बैंक में जमा पैसा सुरक्षित रहता है और साथ में उस जमा पैसे का उनको इंटरेस्ट भी मिलता है बैंक में जमा किया हुआ पैसा को डिमांड पे निकाला जा सकता है तो इसे को demand deposit कहा जाता है अब हम जान लेते हैं चेक क्या होता है चेक एक paper है जो bank को कुछ amount pay करने का निर्देश देता है तो चेक की मदद से transaction बीना cash का use की हो जाता है हमारा next topic है loan activities of bank इंडिया में जो banks होते हैं वो 15% deposit अपने पास रखते हैं और बाकी के पैसे loan के रूप में दे देते हैं bank जो loan देता है उस पर वो high interest charge करता है और bank depositors को कम interest देता है इस दोनों के बीच का जो अंतर है वही bank का main source of income है अब तक हमने जो भी परा वो money के बारे में परा अब हम credit के बारे में परेंगे तो सबसे पहले जान लेते हैं credit क्या होता है credit is an agreement in which the lender supplies the borrower with money goods or service in return for the promise of future payment जिसका मतलब या है credit एक agreement है जिसमें lender future payment के बदले में borrower को पैसे दे देता है loan अच्छा बुरा दोनों हो सकता है एक situation में loan किसी आदमी की कमाई बहा सकता है और दूसरी situation में या आदमी को debt trap में तकेल सकता है तो चलिए जान लेते हैं debt trap क्या होता है debt trap एक situation है जिसमें loan डीप पेकरना difficult या impossible हो जाता है या mainly high interest के कारण होता है अब हम जान लेते हैं term of credit क्या होता है term of credit is a set of condition under which a loan is given जैसे या method of payment rate of interest duration of credit और इससे related दूसरा condition भी हो सकता है अब हम जान लेते हैं collateral क्या होता है collateral is an asset that the borrower owns such as land, vehicle, etc and use this as guaranteed to a lender until the loan is repaid यानि collateral एक asset होता है जो borrower own करता है जैसे land, vehicle और इसका use as a guarantee के तोर पे किया जाता है अगर borrower loan को repay करने में fail हो जाता है तो lender उसके asset को बेंच कर अपना payment प्राप्ट कर लेता है हमारा next topic है credit sources in India Credit sources दो types का होता है पहला है formal sector और दूसरा है informal sector तो सबसे पहले हम formal sector के बारे में जान लेते हैं जब किसी bank या cooperative से loan लिया जाता है तो ये formal credit होता है Reserve Bank of India formal sector के function को supervise करता है और साथ में bank समय समय पर जानकारी RBI को देता है कि वह किसको loan दे रहा है और कितने interest पे दे रहा है formal sector से जो loan मिलता है वो low interest rate पे मिलता है अब हम जान लेते हैं informal sector के बारे में हमारा last topic है self help groups self help group में 15-20 लोग होते हैं और ये लोग अपने ability के हिसाब से हर महीने जितना भी पैसा उनसे save हो पाता है वो save करते हैं और उसको एक जगाई खटा कर लेते हैं और फिर उनमें से जिसको भी पैसा की जरुरत होती है वो उसमें से पैसा ले लेता है self help group का में फायदा या है कि इसमें बीना collateral के lawn मिल जाता है हमारा ये chapter नहीं पे खत्म होता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को जरूर से subscribe कर लें